नमस्कार, मैं शैलेंद्र सिंह, एडिशनल कलेक्टर सतना हूँ। आपसे इससे पहले भी बात हुई थी कि हम साक्षात्कार के संदर्भ में बात करेंगे। ये मेरा एक संक्षिप्त सा बायोडाटा है। इससे पहले भी मेरा चयन MPPSC में हुआ है और कुछ साक्षात्कार देने का मुझे अनुभव है। उन्हीं अनुभव के आधार पर हम लोग यहाँ पे साक्षात्कार की क्लासेस के बारे में बात करेंगे। पिछली कक्षाओं में ये बात सामने आई थी कि विद्यार्थियों को साक्षात्कार को लेके और अंदर होने वाले सवालों को लेके कुछ कन्फ्यूजन्स हैं और इन कन्फ्यूजन्स के लिए वो लोग चाहते हैं कि उनसे कुछ सामान्य सवालों के बारे में चर्चा की जाए। उन सवालों को लेकर ही हम लोगों ने ये वाली क्लास तैयार की है, जिसमें इस तरह के कुछ 15-20 सवालों को हम लोगों ने कोशिश किया है कि आप लोगों के साथ चर्चा की जा सके, जो कि आपके साक्षात्कार में महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकते हैं। साक्षात्कार कक्ष में प्रवेश के बाद एक अभिवादन से संबंधित विषय होता है। सामान्य रूप से हम लोगों को लगता है कि साक्षात्कार बोर्ड कोई अपरिचित या बाहरी व्यक्ति है जो हम लोगों के साथ बेहतर ढंग से बात नहीं करेगा या हम कैसे करें। जनरली वहाँ बहुत फॉर्मल होने की आवश्यकता नहीं है। जैसा हम लोग अपने घर में व्यवहार करते हैं, ठीक वैसा ही यदि हम साक्षात्कार बोर्ड के पास जाकर और एक बार में यदि सभी लोगों को नमस्ते कर पाते हैं तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो हम लोग एक बार में कुछ लोगों को और दूसरी बार में बाकी बचे लोगों को, या कोई महिला मान लीजिए प्रतिनिधि है तो उनको अभिवादन करते हुए दूसरे राउंड में बाकी लोगों को नमस्कार करते हुए अपने कक्ष में प्रवेश कर सकते हैं। और ये बिल्कुल वैसा ही है जैसा आप घर में करते हैं। यदि आपके पिताजी के कुछ दोस्त आए हुए हैं, माताजी की कुछ सहेलियां आई हुई हैं, आपके रिश्तेदार शादी में आए हुए हैं, उस दौरान जैसे हम सामान्य रूप से अपना व्यवहार रखते हैं, ठीक वैसा ही यदि हम साक्षात्कार बोर्ड के सामने बिहेव करें तो हम बहुत अच्छे ढंग से चिंता मुक्त होकर अपना बेस्ट दे पाएंगे, अच्छा प्रदर्शन कर पाएंगे, साक्षात्कार बोर्ड को इम्प्रेस कर पाएंगे और अपनी क्षमताओं का उच्चतम स्तर पर रिप्रेजेंट कर पाएंगे, जिससे कि हमारे नंबर भी अच्छे आएंगे। बहुत सारे लोगों के मन में ये सवाल होता है कि जब ये पूछा जाए कि अपने बारे में कुछ बताइए तो हम क्या बताएं। देखिए, आपके माता-पिता के नाम, आपकी पत्नी, बच्चों के नाम, बहन भाई के नाम और उनके काम से विशेष साक्षात्कार बोर्ड को अंतर नहीं पड़ता। हाँ, साक्षात्कार बोर्ड ये ज़रूर जानना चाहता है कि आपके पिताजी कृषक हैं या वकील हैं या डॉक्टर हैं, civilservant हैं, वो क्या काम करते हैं। तो आप गर्व के साथ अपनी बात उस तरह से उनके प्रोफेशन से शुरू करते हुए अपनी परिस्थितियां बताते हुए कि आप मध्यम वर्गीय उससे हैं या आप इस ज़िले में निवास करते हैं, आपकी ने शिक्षा दीक्षा में ये ये चीज़ें की हैं, और अपनी बात आगे बढ़ा सकते हैं। माध्यमिक से पीछे की शिक्षा या हाई स्कूल से पीछे की शिक्षा के बारे में बहुत ज़्यादा रुचि सामान्यतः बोर्ड की नहीं होती है।
और इसलिए अपनी जो हायर एजुकेशन में आपने पढ़ाई की है, जो आपने पीजी किया है, यूजी किया है, उसके बारे में जब आप चर्चा करके अपनी बात आगे बढ़ाते हैं तो एक बेहतर ढंग से आप अपनी बात को रख पाते हैं। और साथ ही बोर्ड के संबंध सा, सामने भी एक स्थिति स्पष्ट होती है कि आप भविष्य को लेकर क्या बताना चाहते हैं। गृह जिले के बारे में बहुत सारे लोगों के मन में सवाल होता है कि किस तरह से उसको तैयार किया जाए। सामान्य रूप से हमें अपने ज़िले की भौगोलिक, आर्थिक, सांस्कृतिक, राजनीतिक, प्रादेशिक, इस तरह की और ऐतिहासिक पहचान उनको पहले से चिन्हित करके तलाश लेना चाहिए और उनसे संबंधित शॉर्ट नोट्स बना लेने चाहिए। यदि हम अपने ज़िले की चार पांच ऐसी खूबियाँ नहीं बता पाते जो पूरी दुनिया जानती है तो फिर बोर्ड के सामने एक अच्छा इंप्रेशन नहीं होता। बोर्ड आपसे अपेक्षा रखता है कि आप अपने ज़िले के बारे में चार पांच ऐसी बातें ज़रूर बताएंगे। जैसे यदि आप छतरपुर से हैं और आप खजुराहो के बारे में नहीं जानते, आप यदि जबलपुर से हैं आप भेड़ाघाट के बारे में नहीं जानते, आप यदि भोपाल से हैं आप भोजताल, राजा भोज का इतिहास और भोपाल के राजधानी बनने के पीछे की कहानी है उससे जुड़े हुए तथ्य नहीं जानते, इंदौर में होकर यदि आप रानी अहिल्याबाई होलकर जी को नहीं जानते, इंदौर के इतिहास के बारे में नहीं जानते, तो एक अच्छा इंप्रेशन नहीं पड़ता। इसलिए हम लोगों को प्रयास करना चाहिए कि हम जिस ज़िले में रहते हैं उस ज़िले से संबंधित जो सामान्य जानकारियाँ हैं उनके बारे में अपनी समझ बना लें। एक उससे जुड़े हुए वैश्विक धरोहर हो गई, या कोई जीआई टैग अभी हाल ही में मिला है, या कोई बड़ा सभा सम्मेलन समारोह वहाँ पे हुआ है, या मध्य प्रदेश के किसी खास कारण से वो शहर प्रसिद्ध है, जैसे सतना को सीमेंट की नगरी कहते हैं, चूना नगरी कटनी को कहते हैं, इस तरह का कोई कुछ विशेषण आपके शहर के साथ है तो उन चीज़ों को तैयार कर लें। ये चीज़ आपको कॉन्फिडेंस देंगे। और साथ में कुछ ऐसे आंकड़े जैसे आप जनसंख्या, महिला पुरुष का अनुपात, शैक्षणिक अनुपात, आपके ज़िले का होने वाला उत्पादन, प्रति हेक्टेयर उत्पादन की क्षमता, कृषि से जुड़े, उद्योग से जुड़े कुछ आंकड़े, इन चीज़ों से जब आप इन सब चीज़ों को जानकर बोर्ड को फेस करते हैं तो आपके मन में एक अलग कॉन्फिडेंस होता है, क्योंकि आप जानते हैं कि आप अपने ज़िले के बारे में बेहतर जानते हैं। ज़िले का नाम, उस ज़िले का नाम क्यों पड़ा, इससे संबंधित जो प्रचलित कहानियाँ हैं वो भी हमें तैयार कर लेनी चाहिए। कुछ लोगों के मन में एक ये सवाल रहता है कि यदि उन्होंने कोई तकनीकी कोर्स किया है और वो तकनीकी कोर्स के बारे में उनको आ, बताना चाहिए या नहीं बताना चाहिए। तो तकनीकी कोर्स जैसे इंजीनियरिंग है, मेडिकल है, कोई और इस तरह की फील्ड में आपने मान लीजिए आईटीआई में कोई डिप्लोमा किया हुआ है, किसी ने सीपीसीटी पास किया है या कोई और चीज़, तो ये डर एक भाव होता है। लेकिन मेरे ख्याल से कि आपका तकनीकी चीज़ों में श्रेष्ठ होना आपका तकनीकी विषयों का जानकार होना आपके लिए एक स्ट्रेंथ का काम करता है। ये आपकी वीकनेस नहीं है। मान लीजिए आप डॉक्टर हैं, आप किसी जगह के कलेक्टर होते हैं और एकदम से वहाँ पे कोई महामारी फैल जाती है, तो बाकी डॉक्टर्स की टीम के साथ भी आप एक, आप खुद भी एक हैंड बन सकते हैं। आप एक अच्छे इंजीनियर हैं या इंजीनियरिंग से आपने पढ़ाई की है, आपके ज़िले में कोई निर्माण कार्य होना है तो आप एक आर्किटेक्ट के साथ साथ एक इंजीनियर की भूमिका में वहाँ पे ज़्यादा उपयोगी हो सकते हैं। प्रशासन एक ऐसा विषय है जिसमें कोई भी कला आपकी अछूती या बिना उपयोग के नहीं जाती। यदि आप इसमें होम साइंस से भी ग्रेजुएट हैं तो कहीं ना कहीं इसका प्रयोग हो जाएगा। बहुत सारे बड़े-बड़े आयोजनों में सैकड़ों लोगों का खाना बनाया जाता है। यदि आप खाना बनाने की कला में भी पारंगत हैं, उसमें कोई कोर्स किए हैं तो वो भी काम आ जाएगा। मतलब प्रशासन में हर चीज़ का कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ वैल्यू है, इसलिए हमें ये चीज़ें बतानी चाहिए। और एक, एक और दूसरी बात यह है कि यदि आप कोई तकनीकी योग्यता रखते हैं तो आप अपने लिए एक वैकल्पिक करियर भी तरी-, तैयार रखते हैं। आप कभी हताश नहीं होंगे, निराश नहीं होंगे। बोर्ड के सामने भी आप ये बात रख पाएंगे कि मैं एक और भी चीज़ जानता हूँ, यदि मान लीजिए भविष्य में मुझे कभी आवश्यकता पड़ती है, मेरा चयन हो या ना हो ये एक दूसरा विषय है, लेकिन मैं इस तकनीकी योग्यता के साथ अपने फ्यूचर, अपने करियर के साथ न्याय कर सकता हूँ। तो ये एक बेहतर बात है जिसे कि बोर्ड भी पसंद करता है और आपकी बातों को सम्मान देता है। ग्रेजुएशन को कितना तैयार किया जाए, कैसा तैयार किया जाए, ये भी अमूमन सवाल रहता है। इसके लिए मेरा सोचना है कि <clears throat> पहले जब UPSC में सब्जेक्ट वाइज पेपर हुआ करते थे, अभी भी एक सब्जेक्ट होता है, तो उस सब्जेक्ट की एक प्रतियोगिता दर्पण के अतिरिक्त अंक आते हैं। हिंदी और अंग्रेजी दोनों माध्यमों में ये उपलब्ध है। आप लोगों को खजूरी मार्केट इंदौर में ये बड़ी आसानी से मिल जाएंगे, जहाँ वहाँ पे ओल्ड बुक्स का मार्केट है। इसके अलावा भोपाल में जो पुराना भोपाल है, वहाँ पे यदि इसको तलाशेंगे, जहाँ पे कि पब्लिकेशंस की बहुत सारी दुकानें हैं, वहाँ ही आपको मिल जाएंगे। वहाँ आप अपने विषय से संबंधित जो विषय आपने ग्रेजुएशन में तैयार किए हैं या जिन विषयों के साथ में आपने ग्रेजुएशन का एग्ज़ाम अपना पास किया है या पीजी पास किया है, उसकी खास चीज़ें आप इन अतिरिक्त अंक में ढूंढेंगे तो आपको बड़ी आसानी से मिल जाएगा। इसकी जगह आप, अ, नेट के लिए जो किताब है, नेशनल एजुकेशन टेस्ट जो होता है हमारा यूजीसी के माध्यम से होता है, इसको, इसकी जो टेक्स्ट बुक आ रही है आजकल, इसका एक पेपर जो विषय का होता है उससे संबंधित भी अपने विषय का ज्ञान चाहेंगे तो वहाँ मिल जाएगा। मेरा मतलब आपसे ये कि आपको एक संक्षिप्त लेवल पे और छोटे स्तर पे काम की चीज़ों को दोबारा से कलेक्ट करना है। जैसे यदि आप अर्थशास्त्र के स्टूडेंट हैं तो आपको पता होना चाहिए कि एडम, एडम स्मिथ कौन है, एडम स्मिथ को अर्थशास्त्र का पिता क्यों कहा जाता है। आप यदि इसी तरह से राजनीति शास्त्र के विद्यार्थी हैं तो आपको प्लेटो, सुकरात, प्लेटो और अरस्तु की कहानी सिकंदर तक के बारे में आपको थोड़ा बहुत जानकारी होना चाहिए, उनके प्रमुख सिद्धांतों की जानकारी हो, कौटिल्य के सिद्धांत की आपको जानकारी हो। साइंस के आप विद्यार्थी हैं तो आपको ये पता होना चाहिए कि आप साइंस की किस स्ट्रीम से बिलोंग करते हैं। आप यदि, अ, प्राणी विज्ञान से हैं, यदि आप, अ, वनस्पति शास्त्र से हैं, आप फिजिक्स से हैं, या आप गणित के विद्यार्थी हैं, तो जो बेसिक फार्मूला है जिनके बारे में पूछा जा सकता है उनका हल्का फुल्का ज्ञान आपके लिए पर्याप्त होगा। आपने जिन जगहों से पढ़ाई की है उन विद्यालयों के, महाविद्यालयों के नामों में कहीं कोई आ, महान व्यक्ति का नाम या कोई किसी विशेष प्रसिद्धि का वो प्रसिद्ध तो नहीं है। तो हम बातचीत के दौरान इस बात को यदि जोर दे के कहें कि मैं आ, स्वामी विवेकानंद महाविद्यालय से अपना ग्रेजुएशन किया हूँ, स्वाभाविक बात है कि ये बात बोर्ड को जमे और बोर्ड उससे आपसे कुछ पूछे। तो उन्हीं चीज़ों पे हम लोगों को ज़्यादा जोर देना है, ज़्यादा अच्छे से बताना है। साथ में हमारे ग्रेजुएशन से जुड़ी इन सारी बातों को तैयार भी कर लेना जिससे हम कहीं पर कमज़ोर नहीं पड़ें। बहुत सारे लोगों को ये लगता है कि, और सामान्य तौर पे ऐसा होता भी है, जब हम तैयारी करते हैं civilservices की तो हम कोई जॉब नहीं कर रहे होते हैं, हम लोग फुल टाइम पूरी मेहनत और शिद्दत के साथ में UPSC की, MPPSC की तैयारी करते हैं। उस समय हम लोग कोई और काम नहीं करते हैं। हमारे मन में ये विचार होता है कि बोर्ड क्या सोचेगा, हमने ग्रेजुएशन के बाद ब्रेक क्यों ले लिया, या हमने किसी एक सब्जेक्ट से पीजी करने के बाद चार साल ब्रेक क्यों लिया, कंटिन्यूसली अपनी पढ़ाई क्यों नहीं जारी रखी। और बोर्ड इस बारे में जब हमसे पूछेगा तो हम क्या जवाब देंगे, या बोर्ड ये कहे कि भाई आप तो दस सालों से कोई रोज़गार में ही नहीं है, दस सालों से लगातार पढ़ाई कर रहे हैं, तो इस चीज़ से कैसे निकलें, ये एक बड़ी चुनौती होती है। इसको निकलने के दो तरीके हैं, या तो हम बोर्ड को आ, ये मतलब तैयारी करके रखें कि हम क्या बताने वाले हैं। छोटा मोटा बोर्ड के सामने हम लोग ऐसी बात रख सकते हैं जो सामान्य तौर पे लोग काम करते हैं। जैसे मैंने इसमें लिखा भी है, किसी जगह के पीआरओ पब्लिक रिलेशन ऑफिसर हैं, रील मेकिंग या सोशल मीडिया में आप कोई करियर बनाते हैं, आप कहीं पढ़ाते हैं, कुछ ऑडिटर टाइप का काम आप करते हैं, एडिटिंग आप करते हैं, बिजनेस करते हैं, कोई रचनात्मक काम करते हैं, स्पोर्ट्समैन हैं, खेल सिखाते हैं, कोई दूसरा ऐसा काम जिससे आप पैसा कमाते हैं, उसको बोर्ड को बताया जा सकता है। मैं ये नहीं कहता कि ये बात बिल्कुल सही होना चाहिए, कुछ इसमें सही बातें भी हो सकती हैं, कुछ हम ऐसे रोजगार भी बता सकते हैं जो हमने बोर्ड को बताने के लिए तैयार किए हैं, और बोर्ड को ये बात हम बहुत सहज रूप से बता सकते हैं क्योंकि वो हमारी इंटरेस्ट की फील्ड है। जैसे मैं लेखन करता हूँ, मैं बोर्ड को यदि फेस करता हूँ तो मैं ये बता सकता हूँ कि मैं कुछ कॉलम कुछ पत्रिकाओं में लिखता हूँ और मेरे बहुत से कॉलम आए भी हैं। बहुत सारे विद्यार्थी ऐसे हो सकते हैं जिनके लिखे हुए चीज़ें प्रकाशित होती हैं और कुछ ना कुछ पारितोषिक उनको मिलता है। तो इस तरह की चीज़ें इसलिए बतानी चाहिए क्योंकि एक बेरोजगार आदमी से काम करने वाला आदमी कहीं बेहतर है। काम करने वाला आदमी, यकीन मानिए, यदि वो कोई छोटा मोटा काम भी करता है, चाय की दुकान लगाता है, पान का ठेला लगाता है, कोई अपने फैमिली बिजनेस के साथ जुड़ा हुआ है, छोटा मोटा कोचिंग पढ़ाता है, बच्चों को खेल खिलाता है और उससे कुछ पैसा अर्न करता है, तो ये एक अच्छी बात है। आत्मनिर्भर व्यक्ति को पूरी दुनिया पसंद करती है। हम लोग खुद भी चाहते हैं कि कोई भी व्यक्ति जो हमारे सामने है, हमारे साथ में है, वो किसी न किसी रोजगार से जुड़ा हुआ रहे। तो ऐसी स्थिति में यदि हम अपने रोजगार के बारे में बोर्ड को बताते हैं तो ये एक बेहतर स्थिति है, उससे डरें घबराएं नहीं। बहुत सारे लोग ये भी बात करते हैं कि हम इस बारे में बोर्ड को नहीं बताएं या छुपाएं तो उसका गलत इंप्रेशन पड़ेगा, क्योंकि इतने सालों तक आप केवल तैयारी करते रहें ये चीज़ भी बहुत सही नहीं कही जा सकती। हालांकि ये बिल्कुल सच्चाई है कि कई लोगों को काफ़ी सालों की मेहनत करनी पड़ती है, कुछ लोगों को बहुत जल्दी सिलेक्शन मिल जाता है, लेकिन ये परिस्थिति पर डिपेंड करता है। एक सवाल जो स्टूडेंट्स ने पूछा है कि क्या खुद के नेगेटिव पॉइंट या कुछ ऐसी बातें जो हमें लगती हैं कि हमारे लिए गलती हैं या हमारे लिए ख़राब हैं, उनको बताया जाए या नहीं। इसमें मेरा एक ओपिनियन आप लोगों को ये है कि कोई भी ऐसी बात जो कि कानूनी तौर पर गलत है या वैधानिक तौर पर उचित नहीं है, जैसे आप कह रहे हैं कि मैं 100 किलोमीटर से ऊपर की स्पीड में गाड़ी चलाता हूँ, या कोई ऐसी कमजोरी या कोई नशे के बारे में आप बता रहे हैं, या कोई ऐसा अपराध या कोई ऐसी चीज़ आप देखते हैं जो कि गैरकानूनी है, ऐसी बातों को बोर्ड को बताने का अच्छा इंप्रेशन नहीं पड़ता और बोर्ड भी ये चीज़ को गलत समझता है। आपकी भी एक अच्छी छवि ना बन के, स्वच्छ छवि ना बन के एक गलत मानसिकता बोर्ड के सामने जाती है। इसलिए ऐसी चीज़ों को बताने में परहेज करें। आप जब भी अपनी कमजोरियां बताएं या कोई ऐसी चीज़ें बताएं तो वो ऐसी हों जो केवल आपको प्रभावित करती हों, उसका असर सोसाइटी पे बहुत ज़्यादा नहीं जाता हो, वो इलीगल श्रेणी की नहीं हो, वो कुछ ऐसी चीज़ें हों जिनको कि सुधारा जा सकता है, वो कुछ ऐसी चीज़ें हों जिनको कि लगातार हम सुधारने की स्टेप में हैं, वो कुछ ऐसी चीज़ें हों जिसका असर एक सकारात्मक व्यक्ति के तौर पर आपके चरित्र पर पड़ता हो। तो इस तरह की नेगेटिव चीज़ें बताएं जो आप खुद तैयार करेंगे। अपने आंसर हमेशा खुद तैयार करें, क्योंकि हमारे बनाए हुए आंसर के प्रति हम ज़्यादा आश्वस्त होते हैं। हमारे जो आंसर हम देना चाहते हैं उनको यदि हम लिख लेंगे तो हम और बेहतर और कॉन्फिडेंट महसूस करेंगे। हम ये समझ पाएंगे कि हम क्या बात बोर्ड से कहना चाहते हैं, उसको किस ढंग से उस बोर्ड के सामने रखना है। एक परिस्थिति ऐसी भी interview बोर्ड के सामने आती, कई बार हमसे लगातार कुछ सवालों के जवाब नहीं बनते और ये बहुत सहज स्थिति है, किसी के साथ भी ऐसा हो सकता है। यदि आप बोर्ड के सामने हैं और कुछ प्रश्नों के उत्तर आप नहीं दे पा रहे हैं, तब हमें क्या करना चाहिए? तब डरने या घबराने की कोई बात नहीं है, बहुत आराम से इस बात को स्वीकार करें कि आप कुछ प्रश्नों के उत्तर नहीं जानते। ये कोई केबीसी नहीं है कि आपको एक गलत आंसर के बाद हॉट सीट छोड़नी पड़ेगी। ये प्रीलिम्स का एग्ज़ाम भी नहीं है कि आपके कम नंबर आने पे आप बाहर हो जाएंगे, और ना ही ये किसी प्रकार का कोई प्रतियोगिता या कंपटीशन है। बस ये है कि आप अपनी बात साक्षात्कार बोर्ड के सामने रख रहे हैं। साक्षात्कार बोर्ड आपसे आपकी बातों को समझते हुए एक व्यक्तित्व आपका समझने का प्रयास कर रहा है। कभी-कभी हम कुछ तुक्के भी लगा सकते हैं, कुछ बातों को हम इस तरह से भी कह सकते हैं कि जिससे कि हमारी बात भी रखा जाए और हमें कोई नुकसान भी ना हो। जैसे मैं जानता तो हूँ लेकिन इसका उत्तर अभी याद नहीं आ रहा। कई बार ऐसी परिस्थिति आती है। कभी-कभी ऐसा होता है कि हमें लगता है कि ये उसका आंसर हो सकता है, लेकिन वो सही है गलत इस दुविधा में हम लोग नहीं बता पाते, तो हम ये बात बोर्ड से ही पूछ सकते हैं। कभी-कभी हम बोर्ड को ये भी कह सकते हैं कि सर मैं बहुत श्योर नहीं हूँ, लेकिन मेरे ख्याल से इसका आंसर ये होना चाहिए। ये भी कह सकते हैं कि यदि आप अनुमति देते हैं सर तो मैं गेस करने का रिस्क ले सकता हूँ, उत्तर सही है नहीं। इसमें एक सुविधा यह होती है कि यदि हमारा उत्तर गलत भी हुआ तो हम पर बोर्ड का नेगेटिव इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा और हम अपने उत्तर को डिफेंड भी कर पाएंगे। इस तरह से हम एक बेहतर स्थिति में आ जाएंगे। तो इस, इन दोनों चीज़ों से हमारा, आ, जो उत्तर है, हमारी क्षमता है, वो भी सामने आ जाएगी और ये भी बात होगी कि हम यदि कोई गलत उत्तर देते हैं या गलत उत्तर देने से बच पाएंगे। सामान्य रूप से साक्षात्कार में कभी भी गलत उत्तर नहीं देना चाहिए। गलत उत्तर आपको बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचा सकता है, जितना कि सही दस जवाब आपको फ़ायदा नहीं पहुंचा सकते। इसलिए कोई भी ऐसा उत्तर जो इसके बारे में आप नहीं जानते, जिसकी जानकारी आपको नहीं है, ये सोच के ना दें कि बोर्ड को नहीं पता होगा। सामान्य रूप से बोर्ड वही सवाल आपसे पूछता है जिसकी बोर्ड को खुद को बेहतर जानकारी होती है। कुछ लोगों का ये होता है कि कई बार हम लोग सामान्य चर्चा में भी कभी-कभी कोई बात नहीं सुन पाते, तब हम ये बात कहते हैं कि भाई एक बार दोबारा बोल दीजिए या फिर से कृपया रिपीट करिए, पार्डन कहा जा सकता है। अंग्रेजी में बहुत सारे ऐसे इंग्लिश मीडियम के विद्यार्थियों को अच्छे और आदर सूचक शब्द या अंग्रेजी की लोकोक्तियों और उसमें प्रयुक्त होने वाले ऐसे शब्दों को तैयार करना चाहिए जिनको हम दोबारा पूछने के लिए प्रयोग कर सकते हैं। और साक्षात्कार बोर्ड से जब कोई ऐसी स्थिति आए जहाँ पे आप नहीं समझ पा रहे हैं, वहाँ आप इसको बड़े अच्छे से कह सकते हैं। जैसे ये कहा जा सकता है कि मैं आपका आभारी रहूँगा यदि आप दोबारा सवाल रिपीट कर दें, या माफ़ कीजिए मैं सुन नहीं पाया, मैं शुक्रगुजार रहूँगा यदि आप दोबारा सवाल पूछें सर, अ, क्षमा कीजिए सर मेरा ध्यान कहीं और था, मैं आपके सवाल को ठीक से समझ नहीं पाया, कृपया इसे दोबारा पूछ लें। यदि आप इस तरह से अपनी बात रखते हैं तो बड़े आसानी से बोर्ड भी आपको दूसरा मौका देता है। बोर्ड आपके सहयोग के लिए है, इसलिए ऐसा करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होती। कई लोगों का प्रश्न होता है कि ग्रेजुएशन जिस विषय से किया है उसका सिविल सेवा में कैसे यूज़ करेंगे। तो मैंने आपको पहले भी कहा कि सिविल सेवा एक ऐसा सब्जेक्ट है जहाँ पे झाड़ू लगाने से लगा करके और गवर्न करने तक का मौका आपको मिलता है। आपके बहुत सारे ऐसे कर्मचारी जब आप प्रशासन में होते हैं, आप देखेंगे कि जो अलग-अलग फील्ड के हैं, अलग-अलग स्थानों से हैं, लेकिन क्योंकि उनकी क्षमताएं बेहतर थीं, किसी को अच्छा काम करना आता था, किसी को अच्छा खाना बनाना आता था, किसी को बेहतर ढंग से कुछ करना आता था, तो वो अपनी क्षमता के सर्वश्रेष्ठ स्तर पे आके उसको बड़े लेवल पे, बड़े प्लेटफॉर्म पे कर पाता है। हर उस आदमी को अपनी क्षमता के अनुरूप जिम्मेदारी मिलती है और वो क्षमता के अनुरूप प्रदर्शन करके कहीं ना कहीं ज़िले में, राज्य में और अन्य स्थानों पर अपनी भूमिका को निभाता है। तो इसलिए आप जिस भी फील्ड से हों, चाहे आप इंजीनियरिंग से हों, मेडिकल से हों, कॉमर्स से हों, आर्ट्स से हों, किसी अन्य उससे हों, टेक्निकल किसी उससे हों, आप अपनी फील्ड का फ़ायदा दे सकते हैं। आई कांटेक्ट की एक बात आती है कि जब हम बोर्ड के सामने हों तो आई कांटेक्ट करें, कैसा करें, कितना करें। ये आई कांटेक्ट उसी तरह का होना चाहिए जैसे हम अपने घर में अपने पिताजी, पिताजी के बड़े भाई, चाचा जी या ऐसे लोग जिनका हम सम्मान करते हैं और सामान्य रूप से उनसे चर्चा में सहभागी हैं, तो जिस तरह का आई कांटेक्ट रखते हैं उसके साथ साथ ये भी देखना है कि बोर्ड के सारे लोग आपके साथ में इंट्रोड्यूस रहें। ऐसा ना हो कि आप अपनी बात कहे जा रहे हैं, बोर्ड का ध्यान कहीं और है, बोर्ड के सारे लोग कुछ और डिस्कशन कर रहे हैं, आप कुछ और ही बात कर रहे हैं। तो शालीनता का ध्यान रखते हुए, सहजता का ध्यान रखते हुए, उनके सम्मान का ध्यान रखते हुए, शांत भाव रखते हुए, समझाने और अपनी बात को एक्सप्लेन करने, किसी के सामने कोई बात रखने की मुद्रा को मेंटेन करते हुए जो आई कांटेक्ट इसके लिए ज़रूरी होगा वो आप बड़े आसानी से रख सकते हैं और ये कोई ख़राब नहीं लगेगा, ये एक अच्छा इम्पैक्ट इम्प्रेशन डालेगा और इसका फ़ायदा भी होगा। यदि आप कुछ अदर सोशल एक्टिविटीज़ से जुड़े हैं, स्पोर्ट्समैन हैं या खेलों वगैरह की जानकारी रखते हैं, कल्चरल परफॉर्मेंस की जानकारी रखते हैं, तो आई कांटेक्ट रखना आप आराम से जानते हैं। भाषा का स्तर कैसा हो ये पूछा जाता है, लेकिन क्लिष्ट हो, सहज हो। देखिए, हिंदी या अंग्रेजी के वो ही शब्द आप सामान्य रूप से बोलिए जो सामान्य रूप से प्रयोग किए जाते हैं। यदि आप बहुत ही साहित्यिक हिंदी के शब्दों का प्रयोग करने लगेंगे, बहुत अच्छे रचनाकार जयशंकर प्रसाद जी के तरह के शब्दों का प्रयोग करके बोलेंगे, या कुछ ऐसे चलतू शब्दों को बोलने लगेंगे जो कि आपकी स्थानीय बोली में, भाषा में, उसमें प्रयोग किए जाते हैं, तो हो सकता है कि कुछ बातें आपकी स्पष्ट।